बच्पन में मुझे स्कूल जाना कभी पसंद नहीं था तो मैंने सोचा कि मैं उसे इस चीज से क्यूं गुजारूं 15 साल की उम्र में जब उसने दस्वें की परीक्षा पास की तब मैंने उसे अपचारिक शिक्षा से निकाल लिया और फिर उसने कहा आप सबको इतनी सारी चीजें सिखा रहे हैं पर आप मुझे कुछ नहीं सिखा रहे हैं मैंने कहा तुम्हें बस ये जाननी की जरूरत है मेरे पास बहुत काम था तो मैंने कभी ये सोचा ही नहीं हमारा अपना बच्चा होना चाहिए पर मेरी पत्नी ने कहा कम से कम एक, मैंने कहा ठीक है, एक, सिर्फ एक तो ऐसा हुआ और जब वो छोटी थी, तीन साड़े तीन महीने की तब से मैं पूरे दक्षन भारत में ड्राइव करता था, वो मेरी कार की आगे की सीट पर बंधी रहती थी मैं अकेला कार चलाता था, मेरा एक हाथ यहाँ, एक हाथ स्टेरिंग वील पर ये वो समय था जब हम ईशा फांडेशन बना रहे थे, तो मैं बहुत ज्यादा यात्रा करता था गरता, और वो मेरे साथ रहती थी जब वो साड़े 3 महीने की शिशू थी, तो पहले 4 साल वो मेरे साथ कार में बढ़ी हुई, और कई लोगों के घरो में भी इसलिए वो हजारों लोगों से बिली, और उसने सीखा की किसी भी घर का हिस्सा कैसे बना जाता है, कहीं भी, चाह पूर्वधारणा की भावना विक्सित हो पसंद नापसंद की कहा रहना है और कहा नहीं रहना है और जब तक वो तीन साल की हुई वो कम से कम हजार लोगों को नाम से जानती थी जिने वो अपना दोस मानती थी वे निश्चेत रूप से उसकी उम्र के नहीं थे सभी बड़ी उम्र के थे तो जबरदस्त रूप से लोगों से सामना होता था और मैंने सोचा कि मैं उसे स्कूल नहीं भेजूँगा क्यूंकि मुझे स्कूल जाना कभी पसंद नहीं था जब मैं छोटा था तो मैंने सोचा कि मैं उसे क्यों इस चीज से गुजारूं। फिर जो एकलौती चीज जो मैं उसे उपलब्द नहीं करा पाया। वो थे उसके हम उम्र के बच्चे। तो मैंने उसे ऐसे स्कूल में भीजा जहां ज्यादा कॉंपटिशन और ज्यादा दबाब नहीं था। इसल मैं नहीं पूछने वाला कि तुम क्या बनोगी। तो आपको उसके अंकों और उसकी शिक्षा की चिंता करने की ज़रूत नहीं है। अगर वो खेलती है, अगर वो अच्छी तरह खाती है, तो मैं खोश हूँ। वो बढ़ रही है, उसे अच्छे से खाना चाहिए, अगर व जोर देते, तो मैं अपना नाम लिखते था, नहीं तो मैं नहीं लिखता था, और फिर अंतिम परीक्षा होती थी, तब मैं सिर्फ 35 नंबरों के लिए मेहनत करता था, और मुझे हमेशा 35-36 ही मिलते थे, मैं हिसाब लगाता था, मैं 30 मिनिट से ज्यादा कभी परीक्षा हॉ तो क्लास में कुछ बचे रोते थे, क्यूंकि उनके उतने नंबर नहीं आते थे, जितने उनके शेर माता-पिता चाहते थे, और कुछ गर्व से घुम रहे होते थे, क्यूंकि वो पहले या दूसरे स्थान पर आये होते थे, जब भी टीचर मुझे कार्ट देते, ये रिप चल देकर नहीं देखना चाहता था कि ये क्या चल रहा है, तो मैंने खास्त और पर स्कूल के प्रिंसिपल से दर्खास्त की, मेरी बेटी की शिक्षा के बारे में चिंता मत कीजिए, मैं चाहता हूँ कि वो बस अपनी उम्र के बच्चों के साथ रहे, वो अच्छी तरह खा तो मैं खोश हूँ. तो जब वो पंधरा की हो गई और दस्वी की परीक्षा पास की, मैंने उसे अपचारिक शिक्षा से निकाल लिया, और क्यूंकि ये उसकी मा का सपना था, और मेरी बेटी की भी बहुत रूची थी, तो मैंने उसे नरित्य सीखने के लिए भेज दिया, वो भारत नाटियम सीखने लगी और अब वो देश के उभरते कलाकारों में से एक है तो मैंने कभी उसे एक बच्ची नहीं माना पहली बात दो साल की उम्र से जब से वो बोलने लगी मैंने हमेशा उसे बराबर माना एक बड़ी उम्र के व्यक्ति की तरह आप जानते हैं हम ईशा फांडेशन तयार कर रहे थे ये स्वयम सेवकों द्वारा चलाया जाता है स्वयम सेवक का अर्थ है हम अलग-अलग काम करते हैं हम दुनिया भर में बिजनस और बड़े प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं उन में से सिर्फ कुछ टीचर प्रशिक्षित हैं बाकी कोई भी अपने काम के लिए प्रशिक्षित नहीं है ठीक है क्योंकि मैं इंतजार नहीं कर सकता और IIT या IIM या ऐसी जगह से किसी को नहीं चुन सकता वे जिनें आप सभी के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है शायद वे मेरे पास आते हैं जो भी आता है मैं उन्हें ले लेता हूँ और इस काम उस काम हर तरह के काम में लगा देता हूँ तो जो काम एक शब्द में किया जा सकता है मुझे 100 शब्द बोलने पढ़ते हैं उन्हें समझाने के लिए ताकि वे काम करते रहें, प्रतिबद रहें ताकि काम आगे बढ़े और क्यूंकि वे स्वयम सेवक हैं आप उन्हें निकाल नहीं सकते जो भी हो, आप उन्हें अकुशलता या किसी वज़े से निकाल नहीं सकते इसलिए संगठन में, management में जो भी समस्याएं होती लोगों की व्यक्तिकत समस्याएं व्यसक समस्याएं, हर तरह की समस्याएं मैं कभी भी उसे एक समस्या देता और कहता इसका क्या करें वो अध्भुत और सरलता से भरपूर समाधान निकालती कभी-कभी सटीक समाधान, कभी-कभी कुछ निराला बारा साल की उम्र के आसपास एक दिन वो घर आई और वो किसी चीज को लेकर परिशान थी और उसने स्कूल में देखा था और तब उसने कहा, आप सभी को इतनी सारी चीजें सिखा रहे हैं लेकिन मुझे कुछ नहीं सिखा रहे है मैंने कहा, देखो, मुझे बिना कहे कुछ भी सिखाने के लिए नहीं जाना जाता अब तुम खुद आई हो, तो बैठ जाओ मैंने कहा तुम्हें बस यही जाननी की जरूत है किसी को उंचा मत मानना भौहें तन गई आपको भी नहीं मैंने कहा खास तोर से मुझे क्यूंकि जो मैं हूँ उसका महत्वत अभी है जब तुम मुझे वैसा ही देखो जैसा मैं हूँ अगर तुम मुझे उंचा मानोगी तो तुम मुझे दिवार पर टांग दोगी और शायद धूप जलाओगी या मुझे पर माला डाल दोगी और मेरे बारे में भूल जाओगी इससे तुम्हारे जीवन में कोई बदलाव नहीं आएगा तुम्हे मुझे वैसे ही देखना चाहिए जैसा मैं हूँ मुझे बस वैसा ही देखो जैसा मैं हूँ फिर मैं तुम्हारे लिए बहुत महत्वका हूँ पर अगर तुम मुझे उंचा मानोगी तो तुम इससे चूप जाओगी इसलिए कभी किसी को उंचा मत समझना, कभी किसी को नीचा मत समझना, अगर तुम ये एक चीज करती हो, तो तुम हर चीज को वैसी ही देखोगी, जैसी वो है, जब तुम चीजों को वैसी ही देखोगी, जैसी वे हैं, सिर्फ तभी तुम सहेचता से आगे बढ़ सकोगी, है ऐसा ही जीवन के साथ भी है जब तुम हर चीज को वैसे ही देखोगी जैसी वे है सिर्फ तभी तुम जीवन में आसानी से आगे बढ़ सकोगी आपको अपने बच्चों को सिर्फ यही काबलियत देनी है तो मैंने हमेशा उसके साथ बड़ों जैसा बरताव किया कभी खुद को उससे उपर रखने की कोशिश नहीं की मैंने यही बुनियादी परविरिश की कि उसे ना तो किसी को उँचा मानने के जरूत है और ना ही किसी को नीचा मानने के जरूत बस हर चीज को वैसे ही देखो जैसी वो है बस जीवन को वैसे देखना सीखना, जैसा वो है उंचा समझना एक जूट है, नीचा समझना एक जूट है उंचा देखना एक तरह की पूर्वधारणा से होता है नीचा देखना भी एक पूर्वधारणा से होता है जीवन का हर रूप, हर चीज, चाहे वो जो भी हो, उसे आदर देने की काबलियत होना यही हमारी संस्कृती है मैं चाहता हूँ आप इसे समझें, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन सी चीज है अगर कोई कागस भी हो, जब हम बड़े हो रहे थे, तो एक कागस पर भी पैर नहीं रख सकते थे हाँ, हाँ या ना, आप में से कई लोग इसी तरह अपने घरों में बड़े हुए हैं बस एक छपा हुआ कागस, यह कुछ नहीं है हो सकता है, समचार रद्धी हो, पर आप उस पर कदम नहीं रख सकते क्यूंकि आप खुद को उसके जरीये शिक्षित करते हैं अगर आप धर्ती पर पैर रखना चाहते हैं, तो आप उसके आगे जुकते हैं आप किसी चीज को उंचा नहीं मानते या किसी चीज को नीचा नहीं मानते जो आप अपने भगवान के साथ करते हैं वही आप सब के साथ करते हैं ये किसी सांस्कृति क्या धार्मिक तरीके से ना बताते हुए मैंने बस इसे उसके जीवन में उभारा और मुझे लगता है इस झाल